फ्रेंस सब्सक्राइब कीजिए वाइफाइस्टेडी चैनल को और बैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट एक्जाम वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंस विल्कम तो वाइफाइस्टेडी.com चेंजिंग दवे उफ लर्णिग तो फ्रेंस आज इस वीडियो के अंदर एक छोटी सी ट्रिक में आपको लिए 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 हैं जिससे आप क्रिकेट की जो 10 important trophies है जो की पेपर में frequently पूछी जाती है वो आप आसानी से याद कर सकते हैं ओके मुश्किल से 2-3 मीट लगेगे आपको उसको याद करने में उसके बाद में मुझे लगता कि आप कभी भी इन ट्रॉफिस के नाम भूल पाएंगे ओके एक simple सी एक line है जो की आपको याद करनी है और उससे अपन सारी की सारी जो cricket की trophies है वो अपन derive कर लेंगे easily निकालेंगे तो देखते हैं उस line का है जिस line से आपन ये सब याद करने वाले है simple सी एक statement है जो की आपको याद करना है ये देखिए देवरानी के दिल में रोब से रवी रानी सीखे एक simple सी line है देवरानी के दिल से रोब से रवी रानी सीखे ओके इस line से आप पूरी की पूरी जो ट्रॉफी से वो आसानी से याद कर सकते हैं जो की cricket से संबंदिध है देखते हैं कैसे देखिए सबसे पहले अपन बोल रहे हैं कि देवरानी देवरानी के दिल में रोब से रवी रानी सीखे तो देवरानी देव का मतलब कौन से ट्रॉफी होई देवदर ट्रॉफी ओके उसके बाद second देवरानी रानी जासरी ट्रॉफी तो ऐसी कई सारी ट्र क्ट आपकि रदेख से नाम अपने इदोर से कुछ भीतन के हैं चेलिच। याद कर्सक्टे देवरानी के दिल में रोशे रवी ईराटन ऊसके बाद में आपको पताया 앞ला विजे मर्चेंट ट्रॉफी उसके बाद मैं रंजी ट्रॉफी उसके बाद मैं बिल्ला उसके बाद मैं इरानी ट्रॉफी उसके बाद मैं सी के नायडू ट्रॉफी तो इस तरीके से आप आसाने से एक statement याद कीजिए और सारी के सारी cricket संबंदित trophies के नाम इजी लिए आप याद कर सकते हैं वापस मैं आपको revise परवा रहा हूँ कि देवरानी की दिल में रोब से रवी रानी सीखे इस तरीके से आपको उसको याद करना है और इसको लेक लेना है और यहाँ से आप सारी के सारी trophies इनी वर्ट से डिराइव कर सकते हैं और हमेशा के लिए इसे याद कर सकते हैं पेपर में आपको सिर्फ एक लाइन याद करनी है उसके बाद में आपको कुछ भी देखने जरूत नहीं है जो कि क्रिकेट कप से संबंदित है ओके ऐसे ही वीडियोज आपन लाते रहेंगे और देखते रहेंगे कि आप किस तरीके से स्मार्टली याद कर सकते हैं इन सभी trophies को जो कि बाकी sports से भी related होगी उम्मीद है कि यह ट्रिक आपको पसंद आए होगी और अगर आपको ऐसे ट्रिक और जान नहीं है तो चैलल को सब्सक्राइब परना बिल्कुल ना भूले क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको ऐसे ही ट्रिक्स और ही देखने को मिलेगी और सिख्ने को मिलेगी जो कि आपकी paper के लिए बहुत ज़दा useful है और साथ में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे like करें share करें ताकि आपके दोस्तों को भी बहुत फायदा हो सके साथ में comment करें कि आपको वीडियो कैसा लगा so me day कि ये वीडियो आपको पसंद आ होगा so friends thank you and all the best